रेडियू पत्रिका में आईये सुने अब एक और कारिक्रम वाईयू प्रदूशन भागो भागो बच्छो भागो भागो हाई उफफ कोई तो बचाओ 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 मुना क्या हो गया बेटा अरे मुना ऑन्हा प्रदूशन यह बचाओ अने बचाओ किसे बचाए बेटा मुना बेटा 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 अरे मुना क्या सपना देख रहा था अरे मुन्ना, क्या सपना देख रहा था तू, हमें भी बता न, ये तू किसे बचाने के लिए चीख पुकार मचा रहा था, मा चीख पुकार मैं नहीं मचा रहा था, फू तू वायू मंडल की गैसें थी, बेचारी प्रदूशन से बेहाल, ये तू क्या बहकी बहकी बाते कर मुन्ना, मेरी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा, मा, कल आपने समझाया था न, कि वायू मंडल में बहुत सारी गैसे हैं, और सभी की मात्रा भी निश्यत है, हाँ बेटा, बताया तो था, और ये भी बताया था, कि कारखानों, बहानों और अन्य कारणों से, इनका संतुलन देख रहा था मा, दूर दूर तक कहीं आबादी नहीं थी, कहीं कोई इनसान नहीं देख रहा था, ऐसे में लगा कि वायू मंडल की गैसों ने अलग-अलग इनसान का रूप धर लिया है, फिर वो मिलकर एक सभा करने लगी, जिसमें ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्र और कारबंडा एक सेट गैसे थी, अच्छा, तो तू ये सपना देख रहा था, अच्छा मुना, वो गैसे क्या सभा कर रही थी, सरा हम दोनों को भी तो बताओ ना, वो सभी परिशान थी, कोई मोटी तो कोई पतली होने से, यानि अपनी-अपनी मात्रा घटने या बढ़न से सभी दुखी थी, हाँ, नाइट्रोजन ने सबसे पहले कहा था, मैं, नाइट्रोजन, आप सभी गैसों का स्वागत करती हो, आज हम वायो प्रदूशन से बढ़ रहे खत्रे पर विचार करने के लिए इकठे हूर है, सभा के अध्यक्षिता के लिए मैं ऑक्सीजन बहन को आमंतित करती हूँ, बहनों, हमारा जीवन खत्रे में है, वायो में प्रदूशन बड़ी तेजी से बढ़ रहा है, मैं सोचती हूँ, कहीं और चले जाओ, तुम क्या कहती हो हाइड्रोजन बहन, नहीं ऑक्सीजन नहीं, तुम कहीं ना जाना, तुम्हारे बिना मेरा यानि हाइड्रोजन का क्या होगा, मेरे और तुम्हारे मिलने से ही तो प्रत्वी पर पानी बनता है, ऑक्सीजन बहन, तुम कहीं चली गई तो पाने कैसे बनेगा और पाने के बिना प्रत्वी पर जीवन कैसे संभव हो सकता है हाँ वो तो है हाइड्रोजन बहन लेकिन इन दिनों शहरों और गाउं में इतने कारखाने मोटर गाड़ियां बढ़ गई है कि उनके धुए से वायू मंडल में मेरा रहना ही मुश्किल हो गया है मेरा तो कहीं जंगल में रहने को मन करता है हाँ ओक्सीजन बहन मैं जानती हूँ अरे इस बार तो सभा के लिए ही जगे नहीं मिल रही थी जिधर जाओ उधर थुआ ही थुआ बदबू खुटन और नाइट्रोजन वो पिछली सभा की जगे का क्या हुआ वो तो बड़ी अच्छी जगे थी ना क्या बताऊं ओक्सीजन अब वहाँ भी लोग खाना बनाने और तारकोल गरम करने के लिए ठेल सारी लकडिया जलाने लग गए जिससे चारों तरब धुएं के कारण अंधेरा होने लगा है वहाँ तो अब बहुत ही ज्यादा प्रदूशन हो गया है बहन तब तो ये जगा ही ठीक है कम से कम यहाँ कारखानों और मोटर गारियों का धुआ तो नहीं फिर भी कुछ प्रदूशन तो है ही यहाँ मनुष्य जो सिगरेट बीड़ी पीता है उससे भी तो हवा दूशित होती है इस हवा में सास लेने से ही सास संबंधित रोग तमा और कैंसर जैसी खतरणाग बीमारिया होती है सचाई यह है कि मनुष्य अपने पैरों पर खुद कुलाड़ी मार रहा है अरे आप ही तो कुछ बोलिये ना कार्बन डायोकसाइड बहन क्या कहूं अद्यक्षा जी वाईयू मंडल में मेरी भागीदारी आधा प्रतिशक्त से भी कम थी लेकिन यह मनुष्य इस तरह बेड़ों की कटाई करता ही जा रहा है कि मेरी मात्रा बेहिसाब बढ़ती ही जा रही है और मेरी मात्रा बढ़ने से पर्यावरण के संतुलन को खत्रा पैदा हो गया है तुमने ठीक कहा कार्बन डायोकसाइड बहन ये पेड़ ही तो है जो तुम्हारी बढ़ती मात्रा को सोख लेते हैं और बदले में आप्रिजन पैड़ा करते हैं जब पेड़ ही नहीं होंगे तो तुम्हारी मात्रा तो बढ़ेगी ही ना हाँ और तो और मेरी बढ़ती मात्रा से धर्ती का तापमान भी बढ़ रहा है हाँ कार्बन डायोकसाइड बहन तुम्हारे साथ साथ कार्बन मोनोकसाइड भी बढ़ रही है जो मानब जीवन के लिए और भी ज्यादा नुकसान दायक है हाँ हाइडरोजन तुम बिल्कुल ठी कह रही हो अरे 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 वो देखो दुआ अरे अरे वो दुआ दुआ अरे अरे हीडरोजन तुम पर दुआ फागो यांसे सबी कैसे बचो बचो भागो भागो चिल्ला रही थी, पेरा सपना तूट गया अच्छा, तभी तुम सोते में चिल्ला रहे थे, बचाओ बचाओ जी मा, लेकिन पिताजी, एक बात तो है, यदि वायू प्रदूशन को रोका नहीं गया, तो हमारा जीवन हाँ, हम सभी का जीवन खत्रे में पड़ जाएगा, यही न हाँ पिताजी, पर क्या इससे बचने का कोई उपाए नहीं है? क्यों नहीं बेटा, इसका भी उपाए है, वो क्या? देखो, जितने ज्यादा पेड़ होंगे, उतनी ज्यादा हर्याली होगी, और हर्याली से वायू भी स्वच रहेगी हाँ, और मा, खूब पेड़ होंगे, तो हमें खूब फल भी मिलेंगे हाँ बेटा, फल तो मिलेंगे ही, साथ ही मिलेगी साफ हवा भी अरे भाई, जब पेड़ खूब लगाएंगे, साफ हवा हम पाएंगे हाँ, क्या पाएंगे? साफ अगा हम पाएंगे, जब पेर खूब लगाएंगे, पेर खूब लगाएंगे वायू प्रदूशन, अभी आप सुन रहे थे ये कारिक्रम विशे संयोजन, अमरेंदर बहरा, आलेक, पंकज चतुरवेदी, कलाकार, सुनिती कोहली, गीता वर्मा, दिनेश वर्मा, निरु अगर्वाल, अलका अमीन, आशिश बक्षी और वंदना रावत ध्वन्यंकन, भूशन गजभिये और दीपक पांडे, निर्माण सहयोग, अब्दुल खालिक, तथा निर्माण एवं प्रस्तुती, दावदयाल चतुरवेदी